हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की, तो ये लेक्चर हमारा डेली करंट अफेयर का डिस्कशन लेक्चर है। इस करंट अफेयर के डिस्कशन लेक्चर के अंदर हम जो जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ होती है न्यूज़पेपर के अंदर में, तो उन सभी को हम डिस्कस करते हैं। उनसे रिगार्डिंग में जो भी फैक्ट्स हैं उनके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। तो स्टूडेंट्स, आज का जो करंट अफेयर का जो डिस्कशन है उसे हम स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, फर्स्ट टॉपिक है मोहिनीअट्टम डांस के बारे में। मोहिनीअट्टम डांस जो कि हमारा क्लासिकल डांस है, हमारे टोटल एट क्लासिकल डांस हैं, तो उसी में एक आता है मोहिनीअट्टम। मोहिनीअट्टम डांस से रिलेटेड एक पर्सनैलिटी हैं, उनकी डेथ हो जाने की वजह से ये जो डांस है वो बेसिकली न्यूज़ के अंदर में था। तो स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें मोहिनीअट्टम डांस की, आपको हमारे जो एट क्लासिकल डांस हैं उनके बारे में पता होना चाहिए कि एट क्लासिकल डांस कौन-कौन से हैं, क्योंकि हमारी संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा प्रेजेंटली एट ही क्लासिकल डांस है जिन्हें रिकॉग्नाइज किया है। हमारा फर्स्ट डांस है भारत, भारतनाट्यम। भारतनाट्यम जो है हमारा फर्स्ट डांस है भारतनाट्यम। कुचिपुड़ी है, कथकली है, मोहिनीअट्टम है, ओडिसी है, मणिपुरी है, कथक है और सट्रिया है। तो इस तरीके से टोटल एट क्लासिकल डांस है स्टूडेंट्स हमारे। आपको ये एट क्लासिकल डांस के जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं वो आपको पता होना चाहिए। अगर हम बात करें मोहिनीअट्टम की, तो स्टूडेंट्स मोहिनी आपने वर्ड है वो जो सुना होगा, एक ब्यूटीफुल वुमेन के लिए जो मोहिनी वर्ड है वो वर्ड यूज किया जाता है। मोहिनी का मतलब है कि अट्रैक्ट करने वाला या मोहने वाला। तो मोहिनी जो वर्ड है उसका मीनिंग है beautiful women and yattam means the dance. तो ब्यूटीफुल वुमेन्स के द्वारा जो परफॉर्म किया जाता है एक डांस, उसको मोहिनीअट्टम के रूप में यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। ये बेसिकली एक सोलो डांस परफॉर्मेंस हुआ करता था, बाद में ये लेटर फेज में ये डेवलप होता है। इसको बेसिकली पैट्रोनाइज जो किया गया, मोहिनीअट्टम डांस को जो पैट्रोनाइज किया गया, केरल के अंदर एक रूलर्स हुआ करते थे जिन्हें बेसिकली जो त्रावणकोर के जो राजा हुआ करते थे केरल के अंदर, उनके द्वारा इस डांस को पैट्रोनाइज किया गया। उसके अंदर अगर हम स्पेशली किसी राजा का नाम बताएं कि त्रावणकोर के कौन से राजा थे जिनके द्वारा मोहिनीअट्टम डांस को पैट्रोनाइज किया गया फुल फ्लैज के अंदर में, तो स्वाति तिरु, तिरुनाल नाम के एक राजा हुआ करते थे। स्वाति तिरुनाल नाम के एक राजा हुआ करते थे, उनके द्वारा बेसिकली ये जो मोहिनीअट्टम जो डांस है इसको पैट्रोनाइज किया गया। उनके बाद में ये डांस कंटिन्यू यहाँ पे डिक्लाइनिंग फेज के अंदर हमको देखने के लिए मिलता है।
मोहिनीअट्टम डांस के बारे में अगर हम उसके जो फीचर्स हैं उसके बारे में अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, मोहिनीअट्टम डांस आपको एक कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिलता है। ग्रेस एंड एलिजियंस का जो कॉम्बिनेशन है, जो भारतनाट्यम का एंड अगर हम बात करें जो कथकली के जो फॉर्म हैं उनका आपको एक कॉम्बिनेशन के रूप में ये देखने के लिए मिलता है मोहिनीअट्टम डांस। मोहिनीअट्टम डांस के अंदर आपको जो थम्पिंग ऑफ फुट स्टेप है, जो पैरों को थंप किया जाता है, वो स्टेप आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। मोहिनीअट्टम के अंदर आपको जो फुटवर्क है वो काफ़ी जेंटल वे में देखने के लिए मिलेगा। तो थम्पिंग ऑफ फुट स्टेप यहाँ पे कम्प्लीटली एब्सेंस है मोहिनीअट्टम डांस के अंदर। यूपीएससी के द्वारा पिछले कुछ सालों में तो जो ये डांस परफॉर्मेंस है उनसे इस तरीके के क्वेश्चंस नहीं पूछे गए हैं, पर 2014-15 का जो समय था स्टूडेंट्स, उस समय में यूपीएससी के द्वारा काफ़ी डिटेल में जो इस तरीके के जो क्वेश्चंस है वो पूछे जाते थे, जिसके अंदर आप देखिए कि आपसे ये पूछा जा सकता है क्या थम्पिंग ऑफ जो फुट स्टेप्स है वो देखने के लिए मिलता है नहीं मिलता है मोहिनीअट्टम के अंदर। तो पैरों को यहाँ पे थंप नहीं किया जाता है, जो फुटवर्क है वो काफ़ी जेंटल वे में आपको देखने के लिए मिलेगा। मोहिनीअट्टम के थ्रू यहाँ पे एक जो बेसिकली जो स्टोरी है उसको नरेट किया जाता है। अब ये स्टोरी किस किस हमारे बेसिकली कौन गॉड हैं उनसे एसोसिएटेड है, तो हमारे जो विष्णु भगवान हैं, जो विष्णु लॉर्ड विष्णु हैं, लॉर्ड विष्णु का जो फेमाइन डांस है उसके रिलेटेड जो स्टोरी है वो यहाँ पे नरेट की जाती है मोहिनीअट्टम डांस के अंदर में। जो लास्या एस्पेक्ट है, जो ब्यूटी का जो एस्पेक्ट है वो डोमिनेट करता है इस डांस को। जो ब्यूटी का जो एस्पेक्ट है जिसको लास्या एस्पेक्ट के रूप से जानते हैं वो यहाँ पे डोमिनेट करेगा इस डांस के अंदर में। डांस के अंदर में आपको जो म्यूजिक है, जो सॉन्ग्स हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें स्टूडेंट्स इसके जो कॉस्ट्यूम, इसके जो डांसर्स हैं जो कॉस्ट्यूम्स यहाँ पे पहनते हैं, तो आप देखिए कि वाइट कलर का जो कॉस्ट्यूम है and off white and white colour का जो कॉस्ट्यूम है आपको देखने के लिए मिलेगा। गोल्ड के कलर की प्रेजेंस भी आपको देखने के लिए मिलेगी डांसर्स के जो कॉस्ट्यूम है उसके अंदर में। इसके अलावा एलिमेंट ऑफ एयर यहाँ पे सिम्बलाइज किया जाता है मोहिनीअट्टम डांस परफॉर्मेंस के थ्रू। डांस के अंदर कुछ 40 ऐसे बेसिक मूवमेंट्स होते हैं जिसके कलेक्शन को यहाँ पे अट्टावाकुल के नाम से जानते हैं। अट्टावाकुल नाम से ये एक परफॉर्मेंस है। परफॉर्मेंस के अंदर जो भी यहाँ पे 30-40 तरीके के जो मूवमेंट्स किए जाते हैं डांसर्स के द्वारा, उसको अट्टावाकुल के नाम से जाना जाता है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स कौन-कौन से इम्पोर्टेंट जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं जो मोहिनीअट्टम डांस के अंदर यूज किए जाते हैं, तो वीणा आपको देखने के लिए मिलेगी, ड्रम आपको देखने के लिए मिलेगा, फ्लूट आपको देखने के लिए मिलेगा मोहिनीअट्टम डांस के अंदर में। तो ये कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनको यूज किया जाता है। अट्टावाकुल की अगर हम बात करें, अट्टावाकुल बेसिकली 40 जो बेसिक डांस के मूवमेंट्स हैं उनके कलेक्शन को अट्टावाकुल के नाम से जाना जाता है, जो मोहिनीअट्टम से ही रिलेटेड हैं। तो स्टूडेंट्स ये बेसिकली मोहिनीअट्टम डांस से रिलेटेड जो जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी उसको डिस्कस किया।
मोहिनीअट्टम के एक आर्टिस्ट हैं कनक रिले, उनका अभी रिसेंटली डेथ होने की वजह से ये जो डांस है वो न्यूज़ के अंदर में था। अभी रिसेंटली जो यक्षगान है, यक्षगान जो बेसिकली इसको एक डांस की ट्रेडिशन के अंदर भी काउंट किया जा सकता है, थिएटर का जो ट्रेडिशन है उसके अंदर भी इसको काउंट किया जाता है। तो यक्षगान का यहाँ पे एक पर्सन हुआ करते थे। यक्षगान के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है कि थिएटर होने की वजह से यहाँ पे जो मेन नरेटर होता है उसी से एसोसिएटेड हैं बालिपा नारायण भागवता। बालिपा नारायण भागवता हैं, उनकी डेथ हुई। हमारे प्राइम मिनिस्टर सर ने उनको बेसिकली अपना जो लास्ट ट्राइब्यूट है वो पे किया बालिपा नारायण भागवता को। तो यक्षगान से रिलेटेड थे। यक्षगान को आपको जो थिएटर परफॉर्मेंस है उसके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा मैक्सिमम बुक्स के अंदर में। तो थिएटर परफॉर्मेंस के अंदर आप जाके देखना, सदर्न इंडिया की जो थिएटर की जो परफॉर्मेंस है उसी के अंदर यक्षगान को मेंशन किया गया है। ये एक ट्रेडिशनल फोक डांस भी बोल सकते हैं। ये ट्रेडिशनल इसको बेसिकली यहाँ पे जो थिएटर की परफॉर्मेंस है उसके रूप में भी यहाँ पे काउंट किया जा सकता है। तो coastal area of Karnataka and Kerala का जो रीजन है वहाँ पे इस यक्षगान को यहाँ पे परफॉर्म किया जाता है। स्टूडेंट्स, यक्षगान के अंदर आपको rare combination of dance, music, song, dialogue and colourful costume का जो कॉम्बिनेशन है वो देखने के लिए मिलता है। तो आप देखें कि यहाँ पे डांस भी किया जाता है, म्यूजिक भी बजाया जाता है जो बेसिकली डांसर्स के लिए इम्पोर्टेंट है, सॉन्ग भी गाए जाते हैं, डायलॉग भी आपको देखने के लिए मिलेगा। और इनके जो कॉस्ट्यूम्स हैं आप देखिए कि कितने कलरफुल जो कॉस्ट्यूम्स हैं वो पहने होते हैं इनके द्वारा जो परफॉर्म किया जाता है जिनके द्वारा यक्षगान को। यक्षगान के बारे में अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, यक्षगान का इस ट्रूप्स के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा जो ये ग्रुप होता है इसके अंदर 15 से 20 एक्टर्स हैं जो इससे एसोसिएटेड होते हैं। 15 से 20 एक्टर्स का मीन्स एक टीम वर्क के रूप में आपको देखने के लिए मिलेगा। इसके अंदर जो मास्टर ऑफ सेरेमनी के रूप में जिनको रिकॉग्नाइज किया जाता है उनको भागवता के नाम से बोला जाता है। तो उनको बेसिकली भागवता के नाम से बोला जाता है मास्टर ऑफ सेरेमनी के रूप में जो यक्षगान से एसोसिएटेड हैं। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स यक्षगान के ओरिजिन की, तो विजयनगर का जो एम्पायर है वहाँ पे ये ओरिजिन इसका देखने के लिए मिलता है। विजयनगर के एम्पायर्स के द्वारा इसको यहाँ पे पैट्रोनाइज किया गया, इसकी परफॉर्मेंस को यहाँ पे आगे बढ़ाया गया। विजयनगर एम्पायर की अगर हम बात करें 1336 के समय में विजयनगर एम्पायर की इस्टेब्लिशमेंट की थी। 1336 के समय में हरिहर एंड बुक्का नाम के दो पर्सन्स हुआ करते थे, उनके द्वारा विजयनगर एम्पायर इस्टेब्लिश किया गया।
विजयनगर एम्पायर के अंदर आपको काफ़ी सारी जो डायनेस्टी हैं, चार इंपॉर्टेंट डायनेस्टी आपको देखने के लिए मिलती हैं। अगर हम बात करें विजयनगर एम्पायर से ही एसोसिएटेड हैं कृष्णदेव राय, तो कृष्णदेव राय इसी विजयनगर एम्पायर के हैं जिनके द्वारा आर्ट एंड कल्चर के अंदर काफ़ी सारे जो एक्टिविटी हैं वो की गई हैं। अगर हम बात करें यक्षगान की, तो यक्षगान को एक कम्युनिटी के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। वो कम्युनिटी बेसिकली है जकुला वारू नाम की एक कम्युनिटी है, जाकुला वारू है या जकुला वारू है, इस तरीके से कम्युनिटी को कम्युनिटी है जो यहाँ पे यक्षगान जो है थिएटर परफॉर्मेंस है या डांस या ड्रामा का कम्प्लीटली एक परफॉर्मेंस है, उसको यहाँ पे परफॉर्म किया जाता है जक्कालू वारू कम्युनिटी के द्वारा, और विजयनगर एम्पायर्स के द्वारा इसको यहाँ पे पैट्रोनाइज किया गया था। स्टूडेंट्स अगर नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, नेक्स्ट टॉपिक है बुर्किना फासो के बारे में। बुर्किना फासो जो कि बेसिकली आपको जो नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका कॉन्टिनेंट है उसके अंदर ये कंट्री आपको देखने के लिए मिलता है। 2020 से कंटिन्यू ये न्यूज़ के अंदर है बुर्किना फासो। फ्रांस की एक टेरिटरी हुआ करती थी, ओल्डेस्ट कॉलोनी हुआ करती थी। बुर्किना फासो में स्टूडेंट्स आपको क्राइम है, कूप है, गवर्नमेंट की अनस्टेबिलिटी है, वो आपको देखने के लिए मिलेगी। तो फ्रांस की इस कॉलोनी के अंदर में, फ्रांस की इस कॉलोनी के अंदर हम आपको देखने के लिए मिलेगा ये जो बुर्किना फासो है, इस बुर्किना फासो वर्ड का मीनिंग है लैंड ऑफ ऑनेस्ट मैन, कि जो ईमानदार लोग हैं उनकी ये ज़मीन है। बट आप देखें कि यहाँ पे कंटिन्यू आपको 2015 से आपको इस्लामिक स्टेट की जो एक्टिविटीज़ हैं वो देखने के लिए मिलती हैं, जो नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका का जो रीजन है। इससे पहले जो फ्रांस अभी रिसेंटली न्यूज़ में इस वजह से है बुर्किना फासो कि फ्रांस की ये टेरिटरी हुआ करती थी, तो यहाँ पे इस्लामिक स्टेट की जो इंसर्जेंसी या जो एक्टिविटी है वो इंक्रीज होने की वजह से फ्रांस ने अपने जो ट्रूप्स हैं वो वहाँ पे सेंड किए थे। बट ट्रूप्स का कम्प्लीटली फेलियर होने की वजह से, काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस का फेलियर होने की वजह से फ्रांस ने अपने जो ट्रूप्स हैं वो विड्रॉ करने के यहाँ पे सोचा है, डिसीजन लिया है कि बुर्किना फासो से अपने जो ट्रूप्स हैं, अपनी जो यहाँ पे मिलिट्री फोर्सेज हैं उनको विड्रॉ किया जाए। इससे पहले फ्रांस ने जो माली नाम का जो कंट्री है, जो माली नाम का कंट्री है बुर्किना फासो के नॉर्दर्न एरिया के अंदर ही गिरता है, बाउंड्री भी शेयर करता है बुर्किना फासो के साथ में। तो स्टूडेंट्स वहाँ पे भी फ्रांस ने अपनी जो ट्रूप्स हैं वो विड्रॉ की थी, वहाँ से भी अपनी ट्रूप्स निकाले थे, क्योंकि कंटिन्यू फ्रांस का जो इस्लामिक स्टेट जो ऑर्गेनाइजेशन है, एक इंसर्जेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उसका जो काउंटर इंसर्जेंसी के जो ऑपरेशन है वो कंटिन्यू यहाँ पे फेल होने की वजह से। स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको एक इम्पोर्टेंट बात पता होनी चाहिए। इम्पोर्टेंट बात ये पता होनी चाहिए कि ये बेसिकली जो बुर्किना फासो है, माली नाम का जो कंट्री है, इसको साहेल रीजन का कंट्रीज कहा जाता है। हमारा जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है उसके अंदर एक रीजन है साहेल रीजन। अब ये साहेल रीजन दो तीन वजह से न्यूज़ के अंदर है। एक तो जो ग्रेट ग्रीन वॉल का जो प्रोजेक्ट है कि एक ज़मीन एक ज़मीन के ऊपर एक ग्रीन वॉल बनानी है, एक यहाँ पे एक दीवार बनानी है बेसिकली ग्रीन, क्लाइमेट चेंज को डील किया जा सके और जो सवाना का जो वहाँ पे इकोसिस्टम है, टेरिटोरियल टेरेस्ट्रियल जो ग्रासलैंड का जो सिस्टम है और जो नॉर्दर्न अफ्रीका है उसको यहाँ पे जो डेजर्टिफिकेशन है उसको रोका जा सके, उसके रिगार्डिंग में है ये ग्रेट ग्रीन वॉल का इनिशिएटिव। तो वेस्टर्न जो सबसे कंट्री है, सबसे वेस्ट के अंदर अफ्रीका के अंदर सेनेगल नाम का कंट्री है, सेनेगल नाम का कंट्री है। ईस्टर्न के अंदर है जो जिबूती नाम का कंट्री है। तो इन दोनों कंट्रीज़ का यहाँ पे दोनों कंट्रीज़ को मैच करते हुए, जैसे आप देखिए एक अफ्रीका कॉन्टिनेंट है तो सेनेगल है और सेनेगल से यहाँ पे जिबूती तक ये वॉल है वो बनाई जाएगी, जिसे ग्रेट ग्रीन वॉल का प्रोजेक्ट कहा गया है। 2007 के समय ये स्टार्ट हुआ। लैंड को यहाँ पे रिस्टोर करने से रिलेटेड है और डेजर्टिफिकेशन को रोकने से रिलेटेड है। ऐसा ही एक ग्रीन वॉल का प्रोजेक्ट हमारी गवर्नमेंट भी इनिशिएट कर सकती है आने वाले समय में। वो बेसिकली अरावली की जो पहाड़ियाँ हैं, अरावली की जो हमारी माउंटेन रेंज हैं, अरावली की माउंटेन रेंज आपको देखने के लिए मिलती हैं, गुजरात से ये स्टार्ट होती हैं। और अगर हम बात करें अबाउ the land आपको दिल्ली तक देखने के लिए मिलेंगी, जो अपना रायसीना हिल्स है, जो पावर हाउस है प्रेजेंट समय हमारे कंट्री का, हमारे जितने भी पीएमओ हैं, मिनिस्ट्रीज हैं जो लोकेटेड हैं रायसीना हिल्स पे, तो वहाँ तक ये ज़मीन के अबाउ एरिया के अंदर है। और अगर हम बात करें कि बिलो the जो लैंड है वो आपको हरिद्वार तक देखने के लिए मिलती है, अरावली की रेंजेज आपको। तो हमारी गवर्नमेंट का भी एक प्रोजेक्ट है कि जैसे अफ्रीका के जो सेनेगल से जिबूती तक जो great green wall project start किया गया है, वैसा ही एक प्रोजेक्ट पोरबंदर से लेकर और पानीपत का जो रीजन है वहाँ तक बनाई जाए, वहाँ तक जो ग्रीन वॉल है वो क्रिएट की जाए, जिससे कि जो हमारे डेजर्टिफिकेशन की जो प्रॉब्लम है उसको डील किया जा सके। साहेल रीजन की अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, ये साहेल रीजन के अंदर ही सिचुएटेड हैं ये जो बुर्किना फासो एंड माली नाम के कंट्री का हमने बात किया। तो सेमी एरिड रीजन है, western and north central Africa के जो सेमी एरिड रीजन को साहेल रीजन के नाम से जाना जाता है। ग्रेट ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट के बारे में हमने डिस्कस किया, ग्रेट ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट के बारे में हमने अरावली माउंटेन रेंज की जब बात की तो स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए अरावली माउंटेन रेंज की जो हाईएस्ट पीक है उसे गुरु शिखर के नाम से जानते हैं। अगर आपका ज्योग्राफी ऑप्शनल है तो ज्योग्राफी ऑप्शनल के अंदर जो पेपर सेकंड होता है, पेपर सेकंड के अंदर आपको 20 मार्क्स के जो लोकेशन बेस्ड क्वेश्चंस आपको बताने होते हैं 20 मार्क्स के, तो वहाँ पे इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। प्रीलिम्स के अंदर भी पूछे जाते हैं इस तरीके के क्वेश्चंस। तो गुरु शिखर हाईएस्ट पीक है, माउंट माउंट आबू नाम का जो एक हिल स्टेशन है राजस्थान के अंदर, वो भी इन अरावली रेंजेज के ऊपर ही सिचुएटेड है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ग्रेट ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस किया, जो यहाँ पे साहेल रीजन है वहाँ पे इसको चलाया गया है बेसिकली। और ये एक टेरेस्टोरियल जोन है बिटवीन the जो एरिड सहारा है एंड नॉर्थ जो रीजन है सहारा का, जो सवाना का जो बेल्ट है उसके बीच में एक ट्रांजिशन जोन के रूप में काम करता है ये जोन है जो साहिल रीजन है जो।
तो इन कंट्रीज़ के बारे में आप अपने मैप के अंदर जाके प्रैक्टिस ज़रूर करना। साहिल रीजन के जो कंट्रीज़ हैं, माली है, बुर्किना फासो है, निगेर है, सेनेगल है, इन सब कंट्रीज़ के बारे में। जिबूती के बारे में भी आप प्रैक्टिस कर लेना स्टूडेंट्स। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के चार कंट्री हैं, वो आपको पता होना चाहिए। सोमालिया है, जिबूती है, इटीरिया है, इथोपिया है, ऐसे चार कंट्री हैं जो जिनको हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंदर काउंट किया जाता है। तो स्टूडेंट्स ये कुछ लोकेशन बेस जो हमने बुर्किना फासो के बारे में डिस्कस किया, यक्षगान के बारे में डिस्कस किया और मोहिनीअट्टम के बारे में डिस्कस किया। तो ये आज का हमारा करंट अफेयर का डिस्कशन था। कंटिन्यू इसी तरीके से आपको अपडेट करते रहेंगे। आप प्रैक्टिस कीजिए इनका एटलास के अंदर जाके जो लोकेशन बेस हैं या मोहिनीअट्टम है या यक्षगान है, अपनी जो बुक है उसके अंदर कंटिन्यू इनको एक बार रीड ज़रूर कीजिए आप। तो students thank you, thank you very much.